नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्वास्थ्य विभाग की एक और नई भर्ती के बारे में। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल तथा फीमेल दोनों दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। यदि दोस्तों आपका सपना है स्वास्थ्य विभाग में काम करने का और यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। इसमें दोस्तों रेगुलर पोस्ट की भर्ती है, यानी कि परमानेंट पोस्ट की भर्ती है। और दोस्तों यदि आप दसवीं पास हैं या बारहवीं पास हैं या आपके पास रिलेटेड डिग्री या डिप्लोमा है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दोस्तों सैलरी भी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी और आज की डेट से आप इस भर्ती के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं दोस्तों कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। जैसे बता दोस्तों आज हम बात करेंगे हेल्थ डिपार्टमेंट की भर्ती के बारे में। बेसिकली ये भर्ती है ministry of health and family welfare department की। और दोस्तों इसमें रेगुलर पोस्ट की भर्ती है। जैसे बताया आपको इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। आपको केंद्रीय सैलरी दी जाएगी, यानी कि सेवन सेंट्रल पे कमीशन के हिसाब से दोस्तों आपको सैलरी मिलेगी। आपका पोस्ट वाइज पे स्केल होगा अठारह हज़ार रुपये से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये। दोस्तों फीस की बात करें तो इसमें आपको तीन सौ रुपये फीस का पेमेंट करना है। और इस भर्ती में दोस्तों S C S T P H ex serviceman तथा फीमेल कैंडिडेट के लिए फ़ीस नहीं है। फ़ीस का पेमेंट दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से करना है। ज़्यादा दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें आपका एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा। इसमें आपके पास objective type multiple choice question आएंगे और इसमें दोस्तों नेगेटिव मार्किंग भी होगी। प्रत्येक गलत आंसर के लिए आपके पॉइंट टू फाइव मार्क्स काट दिए जाएंगे। दोस्तों अप्लाई मोड की बात करें तो इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी दोस्तों लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है 10 अगस्त 2023।
दोस्तों, पोस्ट की बात करें तो इसमें भर्ती हो रही है लैब अटेंडेंट वन की, टेक्नीशियन वन के वेरियस ग्रेड की तथा टेक्निकल असिस्टेंट के वेरियस डिसिप्लिन की, ठीक है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों जो कैंडिडेट दसवीं पास हैं या बारहवीं पास हैं वही अप्लाई कर पाएंगे लैब अटेंडेंट की पोस्ट के लिए। और जो कैंडिडेट बारहवीं पास हैं दोस्तों और उन्होंने डीएमएलटी कर रखा है या एक साल का कंप्यूटर डिप्लोमा कर रखा है दोस्तों, तो वे टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यदि आपने डिप्लोमा कर रखा है या बैचलर डिग्री कर रखी है रिलेवेंट डिसिप्लिन में, तो दोस्तों आप अप्लाई कर पाएंगे टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, ठीक है। और आयु सीमा की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों इस भर्ती के लिए 18 साल से 25 साल, 28 साल तथा 30 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको दोस्तों कैटेगरीज वाइज एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। आपको दोस्तों मैं भर्ती की नोटिफिकेशन दिखा देता हूं, इसका लिंक मैंने दे रखा है और जैसे बताया कि इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है, लिंक दे रखे हैं दोस्तों, सारे लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब बात करेंगे इस भर्ती के लोकेशन के बारे में। तो पहले आपको बता दूं दोस्तों, ये भर्ती है आईसीएमआर की और ऑर्गेनाइजेशन का नाम है दोस्तों National Institute of Research in Tribal Health, ठीक है। और इसका लोकेशन है जबलपुर यानी कि मध्य प्रदेश। लेकिन दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो गाइस ये था आज की भर्ती का सौ डिटेल। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। यदि दोस्तों आपका इस भर्ती से रिलेटेड कोई डाउट है या क्वेश्चन है तो दोस्तों ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे दोस्तों आपके क्वेश्चन की आंसर देने की। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.